हाय, गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं गौतम सिंह Gokul Classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज आपके लिए लेकर आया हूं ELECTRICITY THEORY ITI second year student के लिए एनसीवीटी एससीवीटी से मॉडल सेट एक। आपके लिए मैं खुशखबरी बता दूं कि आपका मॉडल सेट अब तैयार हो गया है। मॉडल सेट एक, मॉडल सेट दो, आप जो है मॉडल सेट अब हमारे चैनल पर देख सकते हैं। Second year student ELECTRICTION THEORY, जो लोग भी इलेक्ट्रीशियन से आईटीआई करते हैं वो लोग हमारा मॉडल सेट देख सकते हैं। जो लोग एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए अति महत्वपूर्ण मॉडल सेट मैं लेकर आ गया हूं। हंड्रेड परसेंट पास होने की गारंटी है। अगर आप हमारे प्रत्येक मॉडल सेट को रट लेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आप पास हो जाएंगे। ये ITI second year student के लिए है मॉडल सेट, ये हमारा एक है। आपको हम बता दें कि आप हमारे चैनल पे व्हाट्सअप कैलकुलेशन का भी मॉडल सेट आप देख सकते हैं, जो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ अगर आप हमारे प्रत्येक मॉडल सेट को प्रैक्टिस करते हैं तो आप हंड्रेड परसेंट पास हो जाएंगे। आपको हम बता दें कि आप हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करते हैं तो आने वाले प्रत्येक मॉडल सेट का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। बेल आइकन दबाना नहीं भूलें, क्योंकि आने वाले प्रत्येक मॉडल सेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा अगर आप बेल आइकन दबाते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बढ़ते हैं अब क्वेश्चन के तरफ। क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक है, अगर वक्र स्टेटर मूल के साथ संपर्क बनाए तो उस व्यवस्था को क्या कहते हैं? शॉर्ट सर्किट, खुला सर्किट या भूसंपर्कित सर्किट या बंद सर्किट। अगर वक्र स्टेटर मूल के साथ संपर्क बनाए तो उस व्यवस्था को क्या कहते हैं? तो उस व्यवस्था को हम शॉर्ट सर्किट कहते हैं। क्या कहते हैं जी? शॉर्ट सर्किट कहते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक चरण इंडक्शन मोटर में कितने प्रकार के वक्र प्रदान किए जाता है? एक चरण, एक चरण मतलब आप क्या समझते हैं? Single phase, single phase induction motor, यानी कि एक चरण इंडक्शन मोटर में, इंडक्शन मतलब कि आपका हो गया सिंगल फेज का मोटर में कितने प्रकार के वक्र प्रदान किए जाते हैं। तो आपका इसमें मोटर आ रहा है, थोड़ा बहुत आपको मैं मोटर का बारे में बताता हूँ। जैसे कि आपको मैं बताना चाहता हूँ कि एक चरण मोटर यानी कि सिंगल फेज मोटर एक चरण सप्लाई पर चलती है। ऐसे मोटर में छोटे आकार की होती है, अर्थात इनकी आउटपुट शक्ति एक घोड़ा शक्ति से कम है, इसलिए इन मोटरों को आंशिक, आंशिक घोड़ा शक्ति मोटर भी कहते हैं। यह बड़ी संख्या और विभिन्न प्रकार में बनाई जाती है ताकि घर, कार्यालय, उद्योग, दुकान आदि में कार्य कर सके। हालांकि छोटे अनुपात दर की वेग में तीन चरण यानी थ्री फेज मोटर का उपलब्ध है, लेकिन ज़्यादातर एक चरण मोटर की नियुक्ति की जाती है। आपको मैं ये बताया कि सिंगल फेज मोटर का इस्तेमाल क्या है तो ज़्यादा होता है।
आपको मैं यही समझाया। अब आपका सवाल है एक चरण इंडक्शन में मोटर में कितने प्रकार के वक्र प्रदान किए जाते हैं, तो आपको ऑप्शन है एक, दो, तीन और चार। तो दो तरह के प्रदान किए जाते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन सा एक चरण मोटर ज़्यादा शुरुआती टॉर्क पैदा करती है? कौन सा एक चरण मोटर ज़्यादा शुरुआती टॉर्क पैदा करती है, ये आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपके पास ऑप्शन चार दिए हुए हैं। देखिए कौन कौन सा ऑप्शन है आपके पास, तो सार्वभौमिक मोटर, शेडेड ध्रुव मोटर, कैपेसिटर मोटर या अनिच्छा मोटर या अनिच्छा मोटर। तो आपको हम बता दें कि कौन सा मोटर जो है ज़्यादातर शुरुआती टॉर्क पैदा करती है, तो अनिच्छा मोटर। कौन सा मोटर जी? तो अनिच्छा मोटर। आपको हम ये भी बता दें कैपेसिटर मोटर क्या है, खंडित चरण मोटर क्या है और शेडेड शेडेड ध्रुव चरण मोटर क्या है। तो देखिए आपको सबसे पहले हम बता देते हैं कैपेसिटर खंडित चरण मोटर क्या है। खंडित चरण एक बाहरी वक्र या शुरुआती वक्र के उपयोग के माध्यम से दो चरण कार्यवाही द्वारा एक मोटर शुरुआती होती है, ये खंडित चरण का मोटर है। कैपेसिटर मोटर क्या है आपको ये भी बता देते हैं। एक भी एक बाहरी वक्र और कैपेसिटर के उपयोग से दो चरण मोटर कार्यवाही द्वारा शुरू होती है, ये आपका कैपेसिटर मोटर है। शेडेड ध्रुव मोटर क्या है, तो ध्रुव के हिस्से के पास शेडिंग वक्र के समाधान से उत्पादित चुंबकीय प्रवाह की चाल द्वारा शुरू होता है। ये आपका हो गया। अब आपको हम अनिच्छा मोटर आया, आपका क्या आ गया, अनिच्छा मोटर। यह एक चरण समकालिक मोटर है जो रोटर की डीसी उत्तेजना की आवश्यकता नहीं है। यह सिद्धांत पर काम करती है। जब भी चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय सामग्री स्थापित होती है तो सामग्री पर बल लगाया जाता है, सामग्री में सीधे करने के लिए, ताकि यानी चुंबकीय पथ की अनिच्छा को गुजरती है बिल्कुल न्यूनतम है। अनिच्छा मोटर में जैसे मोटर रोटर शामिल है, रोटर भी इसमें आ जाता है आपका, ठीक है। तो आपका अनिच्छा मोटर हो जाएगा जो ट्रक को शुरुआती पैदा करती है ज़्यादा, तो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कै कैपेटर चलित इंडक्शन मोटर में शक्ति का कारक तथ्य क्या है? कैप्टर चलित इंडक्शन मोटर में शक्ति कारक तथ्य क्या है? जीरो पॉइंट आठ धीमा, जीरो पॉइंट एट आगे, जीरो पॉइंट सिक्स आगे या इकाई। आपका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट एट धीमा कैप्टर चलित इंडक्शन मोटर शक्ति का तथ्य है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रकार की मोटर हेयर ड्रायर में होता है? किस प्रकार की मोटर हेयर ड्रायर में होता है? आपको अभी मैं बताया था, चार आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है, कैपसट चल मोटर, कैपसट चलित मोटर, शेडिड ध्रुव मोटर या अनिच्छा मोटर। तो किस प्रकार की मोटर में हेयर ड्रायर होता है? आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको हम बता दें कि शेडिड ध्रुव मोटर में जो है हेयर ड्रायर में होता है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचित, सूचित करने उपकरण के लिए उपयुक्त मोटर क्या है? डीसी श्रृंखला मोटर, डीसी पार्श्व पथ मोटर, अनिच्छा मोटर या इंडक्स मोटर, इंडक्शन मोटर। सूचित करने उप-, उपकरण के लिए आपको अनिच्छा मोटर है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित मोटर में से कौन से सबसे ज़्यादा शुरुआती टोकर देगा? निम्नलिखित मोटर में से कौन सबसे ज़्यादा शुरुआती टोकर देगा? सार्वभौमिक मोटर, शेडिड ध्रुव मोटर, कैपेसिटर लचित मोटर या हिस्टरेसिस मोटर। तो निम्नलिखित मोटर में से सबसे ज़्यादा शुरुआती टोकर जो देगा आपका वो है कैपेसिटर लचित मोटर। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब 500 आरपीएम की मोटर गति आवश्यक है, अब कौन सी मोटर चुनोगे? अगर आपका 500 आरपीएम की मोटर गति आवश्यकता है आपको, तो आप कौन सा मोटर चुनोगे? कैपेसिटर चलित मोटर, सार्वभौमिक मोटर, शेडिड ध्रुव मोटर या हिस्टरेसिस मोटर। आपके पास चार ऑप्शन है। तो हम आपको बता दें कि 500 आरपीएम की जब हमको मोटर की आवश्यकता होगी तो हम आपके लिए सार्वभौमिक मोटर का इस्तेमाल करेंगे। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंखे के लिए आमतौर पर उपयोग एक चरण मोटर है। पंखे के लिए आमतौर पर उपयोग एक चरण मोटर है। आपके पास चार ऑप्शन है, खंडित चर-, चरण मोटर, कैपेसिटर चलित मोटर, कैपेसिटर चलित और चल प्रकार या पक्के कैपेसिटर प्रकार। तो आपका आंसर हो जाएगा पक्के कैपेसिटर प्रकार। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक सौ वाट और 240 वोल्ट हीटर को 16 एम्पियर सॉकेट में जोड़ा तो परिपथ में फ्यूज का आकार क्या होता है? 100 वाट 240 वोल्ट हीटर को 16 सॉकेट में तो जोड़ा तो परिपथ में फ्यूज का आकार क्या होगा? आपके पास चार ऑप्शन है, 3.8 एम्पियर, 4 एम्पियर, 5 एम्पियर या 10 एम्पियर। तो हम आपको बता दें इसको कैलकुलेट करने पे आपका 5 एम्पियर आंसर आएगा।
आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शॉर्ट सर्किट उष्ण तल के साथ एक केतली को श्रृंखला जांच लैंप से जांचा जाता है तो जांच लैंप क्या होगा? तेजी से या ज़्यादा से चमकेगा, धीमे से या कम चमकेगा, या नहीं चमकेगा या चमकेगा। तो शॉर्ट सर्किट उस तल के साथ एक केतली को श्रृंखला जांच लैंप से जांचा जाता है तो चमकेगा, यानी कि जांच लैंप जो है चमकेगा। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, घर के फ्रिज में निम्नलिखित किस मोटर का उपयोग होता है? घर में जो आप फ्रिज यूज करते हैं उसमें कौन सा मोटर उपयोग होता है आपको बताना है। डीसी विद्युत उपमार्ग मोटर, अनिच्छा मोटर या एक चरण इंडक्शन मोटर या समकालिक मोटर। तो आपको जब भी मोटर का आपको जब डिफिनीशन दिया उसमें बताया कि सबसे ज़्यादा किसका इस्तेमाल होता है घरों में, तो एक चरण यानी कि सिंगल फेज मोटर। तो आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तय जगह में वातानुकूलन का लगातार नियंत्रण क्या है? तापमान, नमी, हवा चाल, तापमान, नमी और हवा चाल। तो आपको हम बता दें कि तापमान, नमी और हवा चाल जो है वातानुकूल का लगातार नियंत्रण है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इलेक्ट्रिक गीजर के स्टोरेज टैंक को बनाने के लिए धातु का उपयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिक गीजर के स्टोरेज टैंक को बनाने के लिए कौन से धातु का उपयोग किया जाता है? तांबा, पीतल, लोहा, इस्पात या स्टील। तो हम आपको बता दें तांबा का इस्तेमाल किया जाता है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, आजकल पंखों में उपयोग हो रही है मोटर। आजकल जो पंखा आप यूज करते हैं घरों में गर्मियों के दिनों में, उसमें कौन सा मोटर यूज करते हैं आपको ये बताना है। शेडेड ध्रुव मोटर, पक्के capacitor motor, capacitor induction motor या सार्वभौमिक मोटर। तो आजकल पंखों में उपयोग किए जाने वाले जो मोटर है आपका वो है पक्के कैपेसिटर मोटर की है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू फ्रिज में एक इकाई में जोड़े गए कंप्रेसर एवं मोटर को भी बीजा की इकाई क्या कहते हैं? घरेलू फ्रिज में एक इकाई में जोड़े गए कंप्रेसर एवं मोटर को बीजा इकाई को क्या कहते हैं? भली भांति बंद करके, आवात रूप में, या एक ही ढंग से, समान रूप से, या विभिन्नतापूर्वक, या इनमें से कोई नहीं। तो आपको हम बता दें कि घरेलू फ्रिज इकाई में जोड़े गए कंप्रेसर और मोटर जो है आपका भली भांति बंद करके या आवात रूप से होता है। तो आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पंखे परिपथ में नियामक जोड़ा जाता है। पंखे, पंखे परिपथ में नियामक जोड़ा जाता है ताकि विद्युत प्रवाह घटा सके, वोल्टेज घटा सके, गति घटा सके या दिए गए सभी। तो आपका आंसर हो जाएगा वोल्टेज घटा सके, गति घटा सके, विद्युत प्रवाह घटा सके, यानी कि सभी। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रिबन प्रकार, रिबन प्रकार तंतु इलेक्ट्रिकल इस्त्री का काम करने वाला तापमान के बीच आता है 450 डिग्री सेल्सियस, 500 डिग्री सेल्सियस या 1000 सेल्सियस से ग्यारह सौ, ग्यारह सौ सेल्सियस तक या 200 सेल्सियस से 300 या 400 से 600। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। रिबन प्रकार की तंतु इलेक्ट्रिक इस्त्री का काम करने वाला तापमान के बीच जो आता है आपको 200 से 300 डिग्री सेल्सियस तक आता है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किसी एक चरण इंडक्शन मोटर में कैपेसिटर का कार्य क्या है? यानी कि सिंगल फेज मोटर में कैपेसिटर का क्या कार्य है? चरण को खंडित करना, वोल्टेज को बढ़ाना, गति को बढ़ाना या पीएफ को बढ़ाना। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो हम आपको बता दें चरण को खंडित करना काम है उसका। एक चरण मोटर में कैपेसिटर का काम जो है चरण खंडित करने का काम है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक संपूर्ण डिफ्यूजर यानी धरातल वह है जिसमें, एक संपूर्ण धरातल वह है जिसमें उत्तेजित रोशनी हो, जो उत्तेजित रोशनी अवशोषित करे, उत्तेजित रोशनी को न ले या सभी। तो आपका आंसर हो जाएगा संपूर्ण धरातल वह है जिसमें उत्तेजित रोशनी हो, जो उत्तेजित रोशनी को अवशोषित करे या उत्तेजित रोशनी को न ले। आपका आंसर हो जाएगा सभी, डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तेजित लैंप के तंतु में कौन सी सामग्री का उपयोग अधिकतम किया जाता है? उत्तेजित लैंप के तंतु में कौन सी सामग्री का उपयोग अधिकतम किया जाता है? टंगस्टन, ओस्मियम या टंटलन या सिल्वर। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। आपको हम बता दें टंगस्टन जो है उत्तेजित लैंप के तंतु में कौन सी सामग्री का उपयोग अधिकतम किया जाता है? तो टंगस्टन में। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक शून्य वाट लैंप ऊर्जा की खपत करता है। एक शून्य वाट की लैंप है कितनी ऊर्जा की खपत करता है आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, शून्य वाट, पाँच से दस वाट या पंद्रह वाट से ऊपर या पच्चीस वाट। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। एक शून्य वाट लैंप ऊर्जा की खपत करता है पाँच से दस वाट। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन सी गैस कभी कभी तंतु प्रयोग की जाती है? कौन सी गैस कभी तंतु में प्रयोग की जाती है? नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, आर्गन या क्रिस कृष्ण, क्रिस्टन, क्रिस्टन। तो आपको nitrogen, carbon dioxide, argon, krypton, तो आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। वह कौन सी गैस कभी आर्गन कभी तंतु में प्रयोग किया जाता है? तो आपका आर्गन है, आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तंतु लैंप में वक्र तंतु कुंडली तंतु का उपयोग किया जाता है। तंतु लैंप में वक्र तंतु कुंडली तंतु का उपयोग किया जाता है। आपके पास चार ऑप्शन है, रंगीन लैंप, गैस से भरे लैंप, या कम वोल्टेज वाला लैंप, या उच्च वोल्टेज वाला लैंप। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है। तो आपको हम बता दें कि गैस से भरे लैंप कुंडली तंतु का उपयोग किया जाता है, गैस से भरे लैंप। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हैलोजन लैंप का उपयोग रोशनी के लिए किया जाता है। हैलोजन लैंप का उपयोग रोशनी के लिए किया जाता है हवाई अड्डों पर, पार्क या बड़े मैदानों में, या खेल के मैदानों में, या ऊपर दिए गए सभी। तो आपको हम बता दें कि हैलोजन लैंप का उपयोग रोशनी के लिए किया जाता है हवाई अड्डों पर, पार्क या बड़े मैदानों में, या खेल के मैदानों में, यानी कि सभी ऊंचे स्थानों के पर किया जाता है ये। तो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्रा स्रा ट्रांसफार्मर प्रदान करता है। स्रा ट्रांसफार्मर प्रदान करता है उच्च विद्युत प्रवाह से कम वोल्टेज या उच्च वोल्टेज। आपके पास ऑप्शन दिए हुए हैं। स्रा ट्रांसफार्मर प्रदान करता है, तो आपको हम बता दें कि आपका उच्च वोल्टेज प्रदान करता है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पारे का वाष्पित, एक पारे का वाष्पित लैंप रोशनी प्रदान करता है, गुलाबी रंग का, पीले रंग का, हरी नीली रंग का या लाल रंग का। एक पारे का वाष्पित लैंप रोशनी प्रदान करता है हरी नीली रंग की रोशनी, हरी नीली रंग की रोशनी। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगीन नालिका में चाक लगाई जाती है क्योंकि फ्लिकर कम करने के लिए, शुरुआती में वोल्टेज प्रदान करने के लिए, या स्टार्टर के कार्य के लिए, या रेडियो इंटरफेस को हटाने के लिए। तो आपको हम बता दें कि रंगीन नालिका में चौक को लगाई जाती है शुरुआती में वोल्टेज प्रदान करने के लिए। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सीधे रोशनी की प्रणाली बहुत उपयुक्त है लेकिन कारण उत्तरदायी भी है, ग्लेयर, ठोस परछाई, मोनोटोनी या दोनों ए और बी। तो हम आपको बता दें कि सीधी रोशनी के प्रणाली के बहुत उपयुक्त लेकिन कारण है आपको ए और बी, यानी कि ग्लेयर एंड ठोस परछाई। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जगमगाहट के उच्च स्तर पर ले जाने की आवश्यकता है? निम्न में कौन जगमगाहट के उच्च स्तर पर ले जाने की आवश्यकता है? सोने का कमरा या चिकन खाना पकाने का कमरा या पढ़ने का कमरा या अस्पताल का कमरा। तो जगमगाहट के उच्च स्तर पर ले जाने वाली आवश्यकता है आपको पढ़ने का कमरा। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उत्तेजक के मुख्य कार्य क्या है? उत्तेजक के मुख्य कार्य क्या? तो मुख्य कार्य है आपका उत्तेजक रोटर वक्र, उत्तेजक रो, स्टेरज वक्र, दोनों रोटर या स्टेटर या इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर हो जाएगा उत्तेजक रोटर वक्र, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वह मशीन जो रोटर भी डीसी सप्लाई करता है वह क्या कहलाता है? वह मशीन जो रोटर भी डीसी सप्लाई करता है वह क्या कहलाता है? रेक्टिफायर या एक्सटीटर या अर्धवर्तकान या परिवर्तन। वह मशीन जो रोटर भी डीसी सप्लाई करता है वो एक्साइटर कहलाता है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, साइलेंट टाइप रोटर है, साइलेंट टाइप रोटर है, साइलेंट टाइप रोटर है। सॉरी दोस्तों, आपको मैं ऊपर एक चीज़ आपको समझा देता हूँ, यहाँ पे आपको कंफ्यूजन में होंगे। एक्साइटर क्या है ये आपको मैं बता देता हूँ थोड़ा देर। एक्साइटर क्या है, जो आपका एक उत्तेजक है। एक्साइटर मतलब होता है उत्तेजक। यह उत्तेजक एक छोटा डीसी विद्युत उपमार्ग जनित्र है जो अल्टरनेटर के चुंबकीय क्षेत्र में डीसी सप्लाई को पूरा करता है। क्या करता है? डीसी सप्लाई को पूरा करता है। ये आपको अब समझ में आ गया होगा एक्साइटर, ठीक, ओके। अब बढ़ते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन में। साइलेंट टाइप स्टोर क्या है? साइलेंट टाइप स्टोर क्या है? साइलेंट टाइप स्टोर जो है आपको एक अल्टरनेटर रोटर की आवश्यकता होती है। तो ये छोटा व्यास है या बड़ा व्यास है या कम अक्ष की लंबाई है या दोनों है, ये आपको बताना है साइलेंट का। तो आपको हम बता दें कि छोटा व्यास, बड़े व्यास या कम अक्ष की लंबाई या दोनों बी सी आपको बताना है। तो आपका आंसर हो जाएगा बी और सी, यानी कि बड़ा व्यास है और कम अक्ष की लंबाई है। आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अल्टर अल्टरनेटर की दर है एचपी, किलोवाट, केवीए या वोल्ट। केवीए या वोल्ट, आपके पास ऑप्शन चार दिया हुआ है। एक अल्टरनेटर की दर है, तो आपको बता दें कि एक अल्टरनेटर की दर जो है केवीए है, केवीए है। तो आपको हम बता दें केवीए है तो केवीए क्या है ये आपको हम समझा देते हैं यहाँ पे, क्योंकि इसका विद्युत कारक स्थिर नहीं होगा, विद्युत कारक मूल्य प्रतिक्रियक लोड पर निर्भर करता है। केवीए जो है अल्टरनेटर का एक माप होता है। तो आपको आंसर हो गया केवीए सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तीन चरण अल्टरनेटर की घुमाव क्षेत्र में कितने स्लिप रिंग होते हैं? तीन चरण अल्टरनेटर के घुमाव में कितने क्षेत्र में कितने स्लिप रिंग होते हैं आपको बताना है। दो, तीन, चार या छः। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है, आपका आंसर हो जाएगा दो।
ए नंबर आंसर हो जाएगा आपका। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एक अल्टरनेटर का रोटर होता है, एक अल्टरनेटर का रोटर होता है silent pole type, non silent top या क्वायरल केज टाइप या साइलेंट और नॉन साइलेंट टाइप। तो आपका आंसर हो जाएगा साइलेंट और नॉन साइलेंट टाइप, आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक जनित्र में उत्पादित ईएमएफ निर्भर करती है, एक जनित्र में उत्पादित ईएमएफ निर्भर करती है। आपका ऑप्शन है आवृत्ति, प्रवाह, वक्र में घुमाव की संख्या, वक्रों के प्रकार और इनमें से सभी। तो आपको बता दें कि ईएमएफ का महत्वपूर्ण तत्व क्या है, तो घुमाव, स्टेटर, रोटर, उत्तेजित आदि अल्टरनेटर की उत्पत्ति ईएमएफ का मुख्य तत्व है, यानी कि ये सभी जो है इसके तत्व हैं। आपका आंसर हो जाएगा ई नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अल्टरनेटर चरण की श्रृंखला क्या है? अल्टरनेटर चरण की श्रृंखला क्या है? तो आपको आर वाई बी दिया हुआ है, R B Y, B R Y, Y B B आपको दिया हुआ है। ये अल्टरनेटर चरण की श्रृंखला जो है आर वाई बी होगा, आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बढ़ी मांग को मिलाने के लिए दूसरे अल्टरनेटर को जोड़ा जाता है, किससे जोड़ा जाता है? श्रृंखला में, समानांतर में या श्रृंखला समानांतर में? आपको बढ़ी मांग को मिलाने के लिए दूसरे अल्टरनेटर को जोड़ा जाता है समानांतर। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राउलर को किस प्रकार सप्लाई दी जाती है? ग्राउलर को किस प्रकार सप्लाई दी जाती है आपको बताना है। ग्राउलर को किस प्रकार से सप्लाई दी जाती है, डीसी, एसी या दोनों? तो आपको जो है एसी सप्लाई दी जाती है। ग्राउलर को जो है एसी सप्लाई दी जाती है, यानी कि तीन लौ घुमाव प्रकार के वोल्ट मीटर उत्पादित वोल्टर को माप के लिए प्रयोग किया जाता है, इसलिए आपका एसी का सप्लाई दी जाती है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिवाइंडिंग में यह वाइंडिंग अधिकतर की जाती है। रिवाइंडिंग में यह वाइंडिंग अधिकतर की जाती है, बास्केट वाइंडिंग, चेन वाइंडिंग या कंसेंट्रिक वाइंडिंग या सभी। तो आपको हम बता दें कि रिवाइंडिंग वाइंडिंग में जो है बास्केट वाइंडिंग का अधिकतर दी जाती है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डबल लेयर वाइंडिंग में कॉइल की संख्या में संदर्भ में प्लास्टर्स की संख्या होती है समान, कम, अधिक या काफ़ी। डबल लेयर वाइंडिंग में कॉइल की संख्या जो होती है आपको समान होती है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, फुल पिच वाइंडिंग में पिच फैक्टर होता है। फुल पिच वाइंडिंग में पिच फैक्टर होता है एक या एक से कम या एक से अधिक या इनमें से कोई नहीं। तो फुल पिच वाइंडिंग में होता है आपको एक, एक पिच फैक्टर होता है आपका। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, रिवाइंडिंग के समय आमतौर पर किस पिच का प्रयोग किया जाता है? रिवाइंडिंग के समय आमतौर पर किस पिच का प्रयोग किया जाता है? शॉर्ट पिच, लॉन्ग पिच या फुल पिच? तो हम आपको बता दें कि शॉर्ट पिच का प्रयोग किया जाता है। रिवाइंडिंग के समय आमतौर पर शॉर्ट पिच का प्रयोग किया जाता है। आपका आंसर हो जाएगा ए नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, three phase stator, three phase stator rewinding में अधिकतर इस वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है। किस वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है? फ्लैट लूप या बास्केट या check. Three phase stator rewinding में अधिकतर किसका वाइंडिंग का प्रयोग किया जाता है? आपको बता दें कि बास्केट का प्रयोग किया जाता है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, थ्री फेज वाइंडिंग में इलेक्ट्रिकल डिस्प्लेसमेंट होती है। थ्री फेज वाइंडिंग में इलेक्ट्रिकल डिस डिस्प्लेसमेंट होती है 180 डिग्री, 120 डिग्री या 90 डिग्री। तो आपको 120 डिग्री होती है। आपका आंसर हो जाएगा बी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सिंपलेक्स लैप वाइंडिंग के कंप्यूटेटर कंप्यूटर पिच इसके समान होते हैं। सिंपलेक्स लैप वाइंडिंग के कंप्यूटेटर पिच किसके समान होते हैं? ए मशीन के पोल की संख्या के समान, पोल के जोड़ या एक या सभी नहीं, कोई नहीं इसमें से। मतलब सिंपलेक्स लैप वाइंडिंग के कंप्यूटर पिच के समान जो होती है आपको एक होता है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, शेडेड पोल प्रकार की सिंगल फेज मोटर में घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा होता है। शेडेड पोल प्रकार के सिंगल फेज में मोटर में घूमने वाला चुंबकीय क्षेत्र के द्वारा होता है। कैपेसिटर या रेगुलेटर या सोडिंग या रिंग या वाइंडिंग। आपके पास चार ऑप्शन दिया हुआ है जिसमें से आपका एक आंसर होगा। आपका आंसर हो जाएगा शेडिंग रिंग हो जाएगा आपका आंसर। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि किसी मोटर वाइंडिंग में प्रति पोल प्रति फेज कुंडली की संख्या एक हो तो वह क्या कहलाता है? यदि किसी मोटर वाइंडिंग में प्रति पोल प्रति फेज कुंडली की संख्या हो तो वह क्या कहलाता है, आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है, सिंगल परत वाइंडिंग, डबल परत वाइंडिंग या संघनीकृत वाइंडिंग या विपरीत वाइंडिंग। तो आपको हम बता दें कि संघनीकृत वाइंडिंग होता है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा रोशनी। रोशनी ऊर्जा की धारा है, विद्युत ऊर्जा है, विद्युत चुंबकीय धारा है या सीटिंग कण की शामिल है। तो हम आपको बता दें कि रोशनी एक तरह की विद्युत चुंबकीय धारा है। आपका आंसर हो जाएगा सी नंबर। आपको हम बता दें कि नेक्स्ट वीडियो मॉडल सेट दो जो है आपको बहुत जल्द ही मिलेगा, इसलिए आप हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। आप हमारे चैनल को बेल आइकन दबा दें ताकि आपको सबसे पहले हमारे मॉडल सेट का आपको जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप सबसे पहले मॉडल सेट को देख पाएंगे अगर आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाते हैं तो आपको नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्द मिल जाएगा आपको मॉडल सेट दो।